Kumkum Bhagya में हम देखते हैं कि मिताली pragya को ब्लेम करती है कि उसकी वजह से राज के सामने मिताली की सच्चाई आ गई। ये सब तनु चुप कर सुनती है। मिताली pragya से कहती है कि वो pragya को बर्बाद कर देगी। ये सुनकर तनु खुश होती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि abhi pragya को पूछता है कि क्या करना है। वहीं pragya कुछ न समझने का नाटक करती है। abhi कहता है कि उसे उसके पैसे वापस चाहिए और उसकी फुगी भी। फिर pragya कहती है कि उसका कोई मकसद है जो उसे पूरा करना है और वो abhi को उसके बारे में नहीं बता सकती और रूम से चली जाती है। फिर हम देखते हैं कि pragya रोनी को पार्सल दे के बोलती है कि वो तनु को दे और तनु को ये पार्सल किसने भेजा है ये बात नहीं पता चलनी चाहिए। रोनी तनु को पार्सल बड़ी चालाकी से देता है। दूसरी तरफ मिताली राज को मनाने जाती है। फिर हम देखते हैं कि तनु पार्सल खोलती है और तभी ही pragya तनु को कॉल करके आवाज बदलकर उसे धमकी देती है। pragya सोचती है कि जैसे उसने सोचा था तनु वैसे ही रिएक्ट कर रही है और बस उसकी बताई हुई जगह पर तनु उस इंसान को लेकर आए। आज के एपिसोड में हम ये देखेंगे कि सरला pragya को ब्लेम करती है और वो पुलिस को बुलाने की बात कहती है। For more information and update subscribe to TellyTalkIndia.